हेलो दोस्तों गुड मॉर्निंग हैपी मकरशंक्रान्ती आप सभी को मकरशंक्रान्ती की बहुत बहुत बधाई दोस्तों अभी सुबह के आठ बजी हैं और मैंने जल्दी ही नहा लिया है क्योंकि हमको बनाना है सुबह का खाना और आज खिचडी का तेवहार भी है हमारे गा लेकिन गाउं में हमारे खिचडी बोलते हैं इसलिए हम भी बोल रहे हैं और बाल हमारे हलके हलके सुक गए हैं और मैं कर रही हूँ पूजा पूजा करने के बाद ही हम काम सुरू करते हैं तो बाकी का खाना हमने कल बना लिया था आप लोगों ने वीडियो देखा है उगा तो कल हमने खाना बना लिया था जो हमको दही बड़े बनाने थे और बाकी का खाना कल बन गया था आज सिर्फ हमको खिचली बनानी है तो ये देखे मीठी को हम दे रहे हैं खिचली का दान हम पंडित को देते हैं पंडित ना हो तो फिर कन्याओं को देते हैं तो पंडित तो था नहीं तो हमने मीठी को दिया है और इधर आलू उबल रहे थे चुला पर ये आलू मीठी के पापा ने रख दिये थे सुबह उबलने के लिए जब हम नहा रहे थे तब तो देखे आलू उ खिच्डी ली है ज्यादा नहीं बनाएंगे क्योंकि कचोडी भी बनाएंगे तो खिच्डी ज्यादा नहीं खाएंगे इसलिए थोड़ी खिच्डी ही बना रहे हैं और इसको हमने अच्छे से साप कर लिया है दुल के पानी में डाल रहे हैं पानी अच्छे से हमारा उबल चुका था तो अब इसमें हम डाल रहे हैं नमक और नमक डालने के बाद इसको हम बंद कर देंगे और यह धीरे धीरे अपना पकती रहेगी तब तक हम इधर कर लेते हैं दूसरी चीज की तयारी तो देखे मीठी के पापा आलू छीलने लगे थे बोले कि हम आलू छीलने और तुम दूसरा काम कर लो तो हम काट रहें धनिया और इधर देखे खिचड़ी भी हमारी बन गई है इसमें हम थोड़ी सी हींग डाल रहे हैं घोल करके पानी में और कुछ हम खिचड़ी में नहीं डालते हैं हमारे गाउ में मम्मी हमारी ऐसी ही बनाती हैं तो खिचड़ी हमारी बन गई है और देखे उतार भी लिया हमने अब इसमें हम डाल देंगे धनिया धनिया डाल कर इसको हम बंद कर देंगे और थोड़ी देर के बाद जब तक भाया लोग नहा कराएंगे तो खाने के लिए खिछड़ी हमारी सही हो जाएगी और ये वही दही बड़े हैं जो हमने कल बनाए थे देखे कितने अच्छे से फोल चुके हैं सुबह हमने निकाला एक खाने के लिए तो सबसे पहले हम मीठी को खाने के लिए देंगे तो देखे मीठी की थाली लग गई है और मीठी हमारी ये खा रही है बैट करके सबसे पहले हम लड़कियों को ही देती हैं खाने के लिए हमारी मम्मी हम लोगों को ही देती थी वैसा हम भी करती हैं और जब तक ये लोग खाना खा रहे थे खिचडी तो हम कचोड़ी बना रहे हैं कचोड़ी हमारी पूरी बन गई हैं ये लास्ट की हैं दो तेल भी थोड़ा बच्चा है और ये कचोड़ी नहीं कचोड़ा हैं बड़े बड़े तो आईए आप लोग भी खा जाएए और हम भी जा रहे हैं खाना खाने और खाने के बाद आप लोगों से मिलती हैं तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपनी यूटूब चैनल पर दोस्तों आप सभी को मकर संक्रान्ती की बहुत बहुत बधाई और मेरे छोटे भाई बैनों को धेर सारा प्यार और मेरे माता पिता की समान जो लोग हैं उनको साधर प्रणाम अभी मेरा सुबह का सारा काम हो गया है मैंने बरतन धो लिए और कपड़े भी धुल लिए मीठी को नहला दिया उसको तयार भी कर दिया है और वो अपने पापा के साथ पतंग उड़ा रही है तो देखे आप लोगों को दिखा रहे हैं वो अपने पापा के साथ पतंग उड़ाती है कैसे खेल रही है किदर गए यह देखे वो लोग पतंग उड़ा रहे है हाँ बाबू पापा से ले लो जा तो देखिए लोग पतंग उड़ा रहे हैं और हवावा उत्ते चल रही इसलिए तो दोस्तों आप लोग हमें कमेंट करके बताना कि आप लोगों ने पतंग उड़ाई की नहीं और यदि आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आए तो प्लेज वीडियो को लाइक करना सेयर करना और यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो फ्लीज मेरे पैनल को सब्सक्राइब कर लेना तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक आप लोगों से इजाज़त लेते हैं तो नमस्कार दोस्तों अपना ध्यान रखना